नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं वीखे नियूजर मैं हूँ आपके साथ जियोतिस सिंग गर्मियों का मौसम शायद ही किसी को पसंद हो लेकिन आम का मौसम सब को पसंद है जी हाँ, गर्मिया आती हैं, साथी दसीरे आमों के लिए मन ललचाना शुरू हो जाता है और हो भी क्यों ना, आफिर आम सभी के फेवरेट जो होते हैं वो तरह-तरह की किस्मों के मीठे और स्वादिश्ट आम पस देखो तो मन ललचा जाए लेकिन जो लोग डाबिटीज मरीज होते हैं, वो लोग इन आमों का लुथ नहीं उठा पाते क्योंकि खुद डॉक्टर भी उन्हें आम खाने से रोग देते हैं लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, डाबिटीज मरीज भी जी भर के आम खा पाएंगे जी हां, सही सना आपने, अब आम के एक ऐसे किस्म तयार की गई है जिसको शुगर के मरीज भी मन भर के खा सकते हैं और इससे शुगर लेवल रती भर भी नहीं बढ़ेगा, ये दावा सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही इन तस्वीरों का है जिसमें लिखा है कि ये फल असल में जामनी रंग के आम हैं, जो 10 साल की कड़ी मेहनत के बाद आम और जामन को मिला कर बनाए गए हैं साथी ये भी कहा गया है कि डायबिटीज पेशिन के लिए तियार किये गए ये आम उत्तर प्रदेश के खेतों में पका कर तियार किये गए हैं लेकिन जैसे जैसे ये तस्वीरे सोशल मीडिया पर वाइरल होती जा रहे हैं, कई यूजर्स इसके सच्चाई पर सवाल भी उठा रहे हैं ऐसे में हमारे एक दर्शिक ने हमसे इस वाइरल दावे की परताल करने की मांग की बस फिर क्या, विके ने उसकी टीम ने इसकी परताल की तो पता चला वाइरल हो रही आम की ये तस्वीरें फेक नहीं हैं हलाकि इन दोरों तस्वीरों के साथ जो दावा किया गया है वो बिल्कुल फेक है याने इन आमों को 10 साल की कड़ी मेहनस से नहीं बनाया गया है और अगर ये आम यूपी में भी पाई गये हैं तो इस बात खुला साभी नहीं हो पाया है कि यूपी में इस आम फी किस्म कहा पाई गयी है दरसल जामनी आम की उन तस्वीरों को गूगल रिवर्स इमेज टूल पर डाला गया तो पता चला कि ये अमेरिका में उगाई गई दो खास अलग-अलग किस्मों की हैं इसमें पहली किस्म का नाम पामर है और दूशरी किस्म का नाम टॉमी एटकिन्स है दरसल आम की 21 अमेरिका के फ्लोरिडा में विक्सित की गई थी लेकिन अब ब्राजील में भी काफी मात्रा में उगाई जाने लगी है सोशल मीडिया पर वाइरल होने वाला ये दावा हमारी परताल में फेक निकला यानि जामनी आम जैसा कोई भी आम फिलाल भारत में नहीं पाया गया और अगर पाया भी गया तो इस बात पर अभी कोई खुलासा नहीं हुआ कि ये कहां पाया गया है विके नियूज की मुहीम फाइट अगेंस विके नियूज जारी रहेगा अगर आपके पास भी ऐसी कोई खबर वीडियो या तस्वीर है जिसकी सच्चाई पर आपको शक हो तो हमारे साथ शेयर जरूर करें वीके न्यूस की टीम इसकी परताल कर हर सच्चाई आप तक मौचाएगी फिलाल के लिए हमारे साथ जुड़े रहें देखते रहें वीके न्यूस और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें धन्यवाद